आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आदात के टेबल को देगी आदात के टेबल में तमाम आदात पाँच इनसी अदत वाले आदात है इसका मतलब इसकी खीमत तस हजार है इसे कैसे लिखे और कैसे पड़े पहले खाके में जो आदात है उन्हें बिलतर्टीब एक आई दहाई सेकड़ा हजार दस हजार वाले खाके में मुखामी खीमत दिखाने वाले खाके में बाटते हैं सीधे हाथ के पहले नमबर से शुरू करें बिलतर्टीब उल्टे हाथ की तरफ इसे जमाएं तो हम आदात लिखना शुरू करते हैं आठ एकाई साथ दहाई पास सेकड़ा तीन हजार और एक दस हजार यू सी वी गेटिंग दवैल्यू वन तैन थाउजन त्री थाउजन पाई हंड्रीट सेवन तैन एट यूनिट आप मुखामी खीमत के खाके में पाऊंगे आपको 10,000 के मुखाम पर 1 मिला 1000 के मुखाम पर 3 मिला और सेकड़ा के मुखाम पर 5 मिला 10,000 के मुखाम पर 7 मिला और 1,000 के मुखाम पर 8 मिला That means 110,000, 3,000, 578 Plus the value 10,000 and 1000 10,000 और 1000 वाले मुखामी खीमत के बॉक्स के आदात की जमा करे We get the number 13 It means 13,000 Now read it like 13,578 हमें बिलतती तेरा हजार पास्टो अठेटर नमबर हासिल होंगा So we are writing the value number in word box अब हम आदात को लफजो में लिखेंगे खाके के अंदर So we are writing number in word 13,578 Write the second and third row number in same pattern Plus the 10,000 and 1000 वाल्यू हमें इसी तरह दूसरे और तीसरे खाके के आदात को बिलतर्तीब मुखामी खीमत वाले टेबल में जमाना हैं और दस हजार और हजार की खीमत को जमा करके दोबारा लिखना हैं Similarly we are getting the value 12,313 इस तरीखे से हमें 12,313 का अदद मिलेंगा Same pattern for third box and getting the number number in word box 23,105 हमें तीसरे खाके को भी इसी तरह से एकाई दाही से कड़ा वाले तरतीब में जमाना हैं और हमें जो नंबर हासिल होंगा वो 23,105 वाला होंगा I hope you understand how to read and write five digit number हम उमीद करते हैं के इस तरीखे से आपको पाथ हिंसी अदद लिखना और पढ़ना आ चुका होंगा We will meet in next video Bond with Talimi Samandar and thank you for watching Bye Bye We will meet in next video